मुल्क पर दादा होती है लेकिन सुरतिहाल वैसी है कि पूरे आलम इसलाम पर भुष्टू करनी कही है और आलम इसलाम तुर्की से अफरीगा के जुनूब तक मराकश से बंग्रादेश तक इंडोलेशिया तक खेला हुआ है और उसमें वो मुसल्मान आवादिया में शामिल है चीन वोगरा दूसरे मुलकों में है तो यह आलम इसलाम है जिसका तारिफ और तहरीद बिरहाद से हमारा मुलक भी आलम इसलाम करी हिस्सा है और इस आलम इसलाम में उम्मत मुस्लिमा रहती है तो अम्मते मुसलिमा के बारे में सूचने के दो पहलु है और दौनों पहलु की एहमियत है एक पहलु चैर्णिस का है यह ऐनि उम्मत के बारे में जो खयाल आए तो यह खयाल आए कि उससे बाद चैर्णिज बरफेश है जिनके जवाब उसे देना है कि बास सही है, अधिकत है, मगर ये सिर्फ एक पहलू है, दूसरा पहलू ये है कि ये उम्मत कुछ मकसद और्विशन रखती है, जो जाइमी है, मुकद्द से बलंद है, ये दूसरा पहलू वह है जो बहुत कम लोगों के सामदे है, पहला पहलू कब भी अंदार ये होता है कि लोग कुछ नी समझे और उनके जहन में वही बास है बस एक, कि हमें क्या लुकावटे हैं, दुश्वारियां दरपेश हैं और उसी पर वो और करते हैं, इसमें आखिर तरद्द का पहलू क्या है, तो तरद्द का पहलू ये है, कि अपने दु कि उच्के लाद पड़ तो दुनिया का हर ग्रोव और तरता है, वो नसली ग्रोव हो, वो तहली भी ग्रोव हो, वो ओमी ग्रोव हो, तो अपने मसायन पर गोर करने के लिए उसका होना कुछ ज्यादा जरूरी नहीं है, बलके महिद ग्रोव होना का इहसास काफी है, लेकिन अपने मिशन और मकस्त को गोर करने के लिए, जो मिशन और मकस्त ग्रोव की अदमत की बाद्याफ्त नहीं है, बलके इनसानों की रिंटबाई है, तो उसका गोर करने के लिए शवूर की बलंतरीन सत्य तरकार है, यह तरत उसकी बात है, यानि हम यह नहीं चाहते हैं, कि उम पाकि इंसानी ग्रोह का शबूर उसके अंदर पैदा हो तो यह वा बात है जो इंसानियत के मसाइव को हल करती है तो यह आदम इसलाम जो पूरी दुनिया मवजूद है तो इसके बारे में बारा इन दोनों पहलू करनी ग्रज़ है और पहला पहलू बिल्कुत दुरुस है और अपने मिशन को भी हम इसी महर्ड के तहट अंजाम दें तो यह तो पूरा आलम इसलाम है इसमें एक जजबाती वहदत तो पाई जाती है यानि हम सब को उम्मत मुस्लिमा होने का अहसास है लेकिन बहुत सारे तफरते बहुत सारी आपस की कश्वकश भी पाई जाती है जे इलाफों की है, जबानों की है और इसको दूर करने के लिए कुछ करने के जिरूप जोरुशं की दूरुप है और वो बन्यादी दार पर दो बात ने के हैं एक दो बात Gen 00 मजीद पर उम्मत का मत्विफ होना है तो इस सिस्रे में जितनी कोशिश की जा सकती हो वो गया इस मसले को खर्थ करेगी हमें ये भी समयता है कि हकिकत पसंदी की बाती है कि अगर उम्मत का थोड़ा सा हिस्सा भी इन बुनियादों पर मत्विफ हो जाए तो उम्मत के बागी हिस्से पर उसके असरा पड़ते हैं और वो पूरी उम्मत को गया साथ ले जाने की पोजिशन में बताएं और इस काम के लिए जो इतफाक और इत्हार वारा काम है उसके लिए बाहं तबादल ख्याल की भी बहुत ज्यादा जरूरत है और इसके लिए जरूरी है कि हम पूर लुप्रिमा और जमावतों पर इस तरहात को भी एक तरस रख रख लें और वैस्टित मसल्मा लें जुसरे से बाद करें तो यह लोग उमत मुस्लिमा हैं इसको अपने मसाईन ख़लत करने हैं और इसके मसाइन बाहर के भी हैं अंदर के हैं बाहत को दो हैं आर्म इसलम आद इस घुलामी से नजात पाना ये उम्मत के खार्जी मसाहिल को हल करने में सबसे जादा एंगियत रखने वाली बात है। इसमें हिंदुस्तान के मसल्मान सोच सकते हैं, मश्मरा दे सकते हैं, शरीख हो सकते हैं, दौा कर सकते हैं। लेकर बारण ये मसला हैं। दौसरा मसला ये है, कि ये जो पूरी उम्मत हैं जिसमें मुफ्तरिक मुल्क हैं और पार्टियां हैं, अदारे हैं, लेकिन एक बड़ी तादा बाहरा रहती हैं, और दिकर तादा हैं, जिसके दिल में दीन से भी महबत हैं और मसल्मानों से भी पार्टीों में भी हैं, विर्क्रेसी में भी हैं, अदivaresusz, बारणों में हैं हैं तो इन सब को ये बताना है, जिस वे इस अम्मत का जो अन्दूरूनी मसला है, बहर वारे मस्हार का बिक्रतों हो गया, आप इसे आदा दिना हैं, अंदुरली मस्हा यह है, कि आप इस उम्मत में इसलाम को काम करें, दीन काम हो हमारी इंखराबी और इसक्राबी जिंदिगी नहीं, और इसके लिए गामदी बिक्रतों हो रहा था, गामदी साब के बहुत सा मेरि इसलामी खानूम करेकाथ के लिए अवाम की मंदूरी जरूरी है। अवाम हमस्वान हैं कलमा पढ़कर वकी मंदूरी तो दे चुके। अब दोबारह उटी मंदूरी तो जरूरी है। उन्हें तो अल्लान रसूल की अतात काहिड कर दिया। खुदा और मफलूग के सामने तो बारत ये बात साफ हो जानी चाहिए जो हमारी जमात इसलामी ने तहरी चलाई ता इसलामी दस्तूर बनना चाहिए पाकिस्तान में कुछ बन भी गया थोड़ा हो लेकर नगर ना भी बनता और ना बने किसी मुस्लिम मुल्क में तब भी उसके आबादी का मुसल्मान होना बात की लिए काफी है कि वहाँ की इस्तवाई निद्गी इसलाम के मताबब चलाई जा है जाहे वो कान्दान हो जाहे वúa बादार और बेंकों जाहे वो इसे पर हमारे उतर उसमद्धिए हो हमारी पार्टियां हमारे सारे लोग म Kenya कुरी एम्मत इसे मुंतिक हो किउसे अपनी इश्त्माईी निद्गी में दीन को कायम करना है, जाल के हाथ हो ने हमारी नजतेल नद बाल मुण टूर इंस पर जाती है जाहिरी इत्हाथ के प्हमाने टूरूर एक जूर अगे फराइएज रत ही, inosud जाल को किसा और व्यबाद के ही चाहे कॉर्ण के दूर करे तो आधना। तो फिर यह जो जाहरी इस्तिहाद या अदम इस्तिहाद कुछ बहुत आता है हम बिद नहीं रखता है तो जब भी उम्मत में इसला हुई वो इसके हुई कि शवूर पर जो गर्द पड़ गई थी वो दूर की गई और खैलात में दुबारा इतफाब करता किया गया तो यह वो काम है बिदीशाद को तुबारा खहिम करता है इसलर थीधा इसलर तो उसलर चाहिए तो जबनी चाहिए धिसलियाust मसाइल हर करने के लिए इस आलम इसलाम को आदा की दिलाई है इसमें इत्याद उत्फाप करदा किया जा है जो खेलात के स्थे पर हो और इस पूरी पूरे स्थे में जो आलम इसलाम के इसमें दीन को अमलन पायम किया जा है और उम्मत के सारे लोगों से कहा जाए कि यह हम सब का मुश्टरका मकसद है किसी खास तंदीन तरीका नहीं तो यह वो काम थे जो वोया हमारे मसायल दो करेगा अब तो दूसरा मामणा है वो है जिसके एहमियत दादा है जो और जो जदे लो जाए आजिए लिए जो हम उब कहा गया तो खेर अमद वे इस जिन दुन पर कहा गया तो इसके रहनुआई करें तो इन्सानियत की रहनुआई पर जो काम है वो यह चाहता है कर निसके खेरफा हो, उसकी खिद्मत करें, रब खायें देने लोगों से, उनके मसायर हल करें, उनको खुदा की तरफ बलाएं, और उनको मारूस कफुम दें, मुनकर से रोकें, तो ये वो काम है जो उम्मस को करना है ते लिए, इस काम की जो रूह है, वो इनसानों की रहनमा करना, मारूस कफुम देना, मुनकर से रोकना, ये उम्मत की असल दिम्मदारी है, और इस काम से जो एक बात सौन बाती है, मुझे उम्मी देगा, बस इस्तफाक करेंगे, वो बात ये है कि जो इनसानियत दाएरे इसलाम के बाहर है, उससे हमारे तावन की भी यही गुनिया दे हैं, यानि हम मारूस के हर काम में दावन करें भी सकते हैं और दे भी सकते हैं, ले भी सकते हैं, मुनकर को रोकने के हर काम में दावन हम सेश्च भी कर सकते हैं, और दावन हासिल भी कर सकते हैं, तो ये बहुत बड़ा मसला है, जो हमारे बहुत सारे दोस्तों करते रहते कि इन्सानों के दर्मियान जिन में मजभी अत्राफ हो उनको रहना तुबारा इस दुनिया मेरे इसी मुल्क में है तो वो साथ कैसे रहे उसका जवाब यह मखबूल कि सेकुलियर्जम की बुनियाद पर जो मुखम नामापूल और इस दिशारंगे नारा है और हमारा जवाब यह है कि मारूफ वाबस्तगी की बुनियाद पर और मुंकर को रद करने की बुनियाद पर इस बुनियाद पर इंसान तावन कर सकते हैं इस बुनियाद पर हम बादार में लेंडर कर सकते हैं जोका दिये बगए इस बुनियाद पर हम बादार में इस तरिक साथ तावन कर सक तो ये वह बोई वह मिशन है इन्सानियस से तालूक रखने का बहुती पॉचिजिव सरगरूंग एक्टिव तालूक इस तालूक ने में दो बाते बेश करने हैं। इस बात यह है कि इन्सान जब तालूक रखते हैं तो सिर्फ काम नी कटते बल्के बातें ही करते हैं। ब från बातों में अध्रास की बड़ी हमीय दोस्ति हूं हमारे बास से तोस्तो ईन्य का बहुत बाते हिं हम जोलाते हिर सुर्ट अरोग Sky main मिसार के जोड़ पर आप कहते हैं मध्धबी इंतिहा पसंदी और मुराद कह लेते हैं यानि तास्थूब का सुलूख तास्थूब का मध्भ बें सिखाया है तो बिल्कुल गलत इस तरह है तो मगरिब को हैं मध्भ और मध्भी ग्रोव दोनों को एक ही माना बेस नवाद करता है तो मगरिब ने इस तलाहात में जो इंतहाई दर्दे का इंतिशार देहनी पैदा किया है उसको हम हिंदुस्तानियों और मशर्टियों ने बिला सोचे समझे अपना किया है तो उनकी इस तलाहें ये इधार खयार के दर्यादे बंती हैं तो नहाम अपना मत्मेह नदर बादे कर सकते हैं ने इसलामी तावत दे सकते हैं तो एक उजारिश की है कि सारी मगर्बी इसलाहात को आप धरिया में डालें और अकल से काम लेकर पुरान सुल्द की रोशनी में माखूल इसलाहात को अधार करें एक एक इसलाहा बात सोचती है तफसीली मौका है मगर हर इसलाह साथ अंगेज है हर एक में शर्ट छपा हुआ है हर एक के गलत मानी है हर एक में अभाव है हर एक में इन्टिशार लिए दी दूसरी पुझारश यह है और आफी बात है कि यह बाते दो बहुत है जो पूरे आ 。」 जासो प्मूली काम कर रहे है यानि एक stanhah मतаров 65 उटे कर उठे है तो मतालवे के साथ हमें अपने mission वी यांदाना चाहिए और इसका लुग कर रहे हैं वह बही स्तलाहात है कि दुच्छ हो जो डियातर हो जो नहुद सहाए जिए कि दूना का में आभर यह, जनामय अपने मिश्याइवका रहे हैं और हम वही दारे, वही तलाए, वही दला máximo वही बाते इस्त्वा कर रहे हैं तो दूनिया कर रही है तो हमारा जटबा तो दीन ही है मगर हमारे från लागना ही है तो इसको दुरूस्ट करना थे ही जो बात था इन मुझ बारे मेरे हैं और खुच्छगबाद भात यह है कि हमारे मसाइल के हड़त फेहारख के जैण जाखिया सकतल है जो हंदुस्तान के मसाइल मेड़ाख है झाल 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 झाल